अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि भारत किन खेलों में उच्च स्तरीय प्रदर्शन कर रहा है या कर चुका है तो आपका उत्तर क्या होगा? सम्भवतः आप क्रिकेट, हॉकी, कबड्डी, कुश्ती बताएंगे। आज जो युवा हैं वो तो सिर्फ इन्हीं खेलों में भारतीय प्रदर्शन की प्रशंसा करते हुए नजर आएंगे, लेकिन क्या आपको मालूम है कि एक खेल ऐसा भी है जिसमें हम विश्व को टक्कर देते थे और दमदारी से भारतीय तिरंगा को लहराते थे? आज उस खेल में भारत की ओर से सक्रिय भूमिका निभा रहे बहुत कम खिलाड़ियों को आप जानते होंगे। हम टेनिस कोर्ट में भारतीय परचम की बात कर रहे हैं। एक दौर था जब भारत का प्रतिनिधित्व लिएंडर पेस, महेश Bhupati, Sania मिर्जा, Somdev देवबर्मन जैसे खिलाड़ी करते थे तथा उनकी गिनती विश्व के शीर्ष टेनिस खिलाड़ियों के तौर पर होती थी। आज आप शायद ही किसी भारतीय टेनिस खिलाड़ी का नाम जानते होंगे। टेनिस के इस दुर्भाग्यपूर्ण समय के लिए कोई और नहीं बल्कि स्वयं भारतीय टेनिस की शीर्ष समूह ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन जिम्मेदार है। उनके लचर रवैये के कारण टेनिस का भविष्य अंधकारमय हो चुका है। यही कारण है कि सुमित नागल और शशि कुमार मुकुंद जैसे खिलाड़ी भारत की ओर से खेलने से मना कर रहे हैं। नमस्कार, टीएफआई पर आपका स्वागत है। मैं अभिनव आज आपको बताने जा रहा हूं
कि कैसे भारत में कभी बेहद फेमस रहे टेनिस आज गर्त में जा रहा है।
और साथ ही यह भी बताऊंगा कि कैसे किसी भी खेल को बर्बाद करने में सबसे अहम योगदान शीर्ष संस्थान की नौकरशाही का होता है और यही टेनिस के साथ AITA ने किया है। दरअसल ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन की स्थापना 1920 में हुई थी। इसकी स्थापना बीसीसीआई से भी आठ वर्ष पूर्व हुई, लेकिन आज बीसीसीआई विश्व क्रिकेट में सबसे ताकतवर बोर्ड होने के साथ-साथ सबसे ताकतवर टीम भी है। वहीं AITA एक फिसड्डी संस्थान बनकर उभरी है। इससे पहले हम AITA की नाकामियों पर ध्यान दें, उससे पहले जरा नज़र डाल लेते हैं कि पूर्व में भारतीय टेनिस खिलाड़ियों की क्या स्थिति रही है। Bharat Davis Cup, Commonwealth Games, Olympic और एशियन गेम्स में कुल 41 पदक जीत चुका है। टेनिस टूर्नामेंट में शामिल सबसे प्रतिष्ठित टूर्नामेंट में भारतीय खिलाड़ियों का भी दबदबा रहा है। मिक्स्ड डबल में महेश Bhupati ने दो बार फ्रेंच ओपन खिताब, दो बार यूएस ओपन, दो बार विंबलडन और दो बार ऑस्ट्रेलियन ओपन जीत चुके हैं। वहीं लिएंडर पेस चार बार विंबलडन, तीन बार ऑस्ट्रेलियन ओपन और एक बार यूएस ओपन जीत चुके हैं। वहीं Sania मिर्जा की बात करें तो Sania मिर्जा ऐसे तीन खिताब जीत चुकी हैं। मेंस डबल्स में लिएंडर पेस और Mahesh Bhupathi US Open, Wimbledon, French Open, Australian Open में कुल नौ बार खिताब जीत चुके हैं। वीमेंस डबल्स में Sania मिर्जा तीन बार खिताब हासिल कर चुकी हैं। इसी तरह के बेहतरीन इतिहास होने के बावजूद रोहन बोपन्ना के समय आते आते तक भारतीय टेनिस अब एकदम से खत्म होने के कगार पर खड़ी हो गई है। इसका बहुत बड़ा कारण है AITA की तानाशाही और लचर रवैया।
पहले ही कई खिलाड़ी AITA के इसी रवैये पर सवाल उठा चुके हैं। इसी वर्ष भारत के पूर्व नंबर एक टेनिस खिलाड़ी Somdev देवबर्मन ने अखिल भारतीय टेनिस संघ पर सवाल उठाया था। उन्होंने पूछा था कि मैं AITA से यह पूछना चाहता हूं कि भारतीय टेनिस के लिए आपका दृष्टिकोण क्या है और आप इसे कैसे पूरा करेंगे। सरकार को छोड़ दें क्योंकि वो टेनिस विशेषज्ञ नहीं है। क्या आपको लगता है कि आपने अच्छा काम किया है? मैं किसी पर किसी प्रकार का आक्रमण नहीं करना चाहता, मैं सीधे-सीधे सवाल पूछ रहा हूं। बता दें कि सेवानिवृत्त होने के बाद Somdev भारत के लॉन टेनिस के लिए सरकारी पर्यवेक्षक बनाए गए थे। यह विशेष सवाल देवबर्मन द्वारा तब पूछा गया था जब सरकार ने सेंटर ऑफ एक्सीलेंस यानी COE के लिए फंडिंग कम कर दी थी। यह देवबर्मन ही थे जिन्होंने 2 करोड़ रुपए के वार्षिक बजट में 300 नवोदित खिलाड़ी को प्रशिक्षित करने के लक्ष्य के साथ COE परियोजना की शुरुआत की थी। सवाल इसलिए भी जरूरी है क्योंकि अपने कैरियर के शीर्ष रैंक बासठ पर जाने के बाद भी वह 10 करोड़ रुपए ही कमा सके थे, जो 9 साल में ही खत्म हो गया। वहीं दुनिया के शीर्ष खिलाड़ी हर साल कोच और फिजियो के लिए कम से कम 3 करोड़ रुपए तक खर्च करते हैं। वहीं AITA को सिर्फ अपने से मतलब होता है, ना तो खिलाड़ियों की चिंता होती है और ना ही देश की। AITA के पूर्व उपाध्यक्ष कीर्ति चिदम्बरम ने कहा था कि भारत को कम से कम 6 खिलाड़ियों पर 3 से 4 करोड़ रुपए खर्च करना चाहिए। उन्होंने बताया था कि भारत इतना रकम खर्च कर सकता है, लेकिन AITA ने कभी इच्छा प्रकट ही नहीं की। कोच के अलावा बाकी पैसा फिजियो, यात्रा, भोजन और उपकरणों पर भी खर्च किया जाता है। एक भारतीय खिलाड़ी को इन खर्चों के साथ खड़ा होने में सक्षम होने के लिए उसे वित्तीय सहायता की आवश्यकता होती है। AITA के शीर्ष पदों पर बैठे लोग खिलाड़ियों के खेल भावना की कद्र ना करते हुए बस राजनीति करने में विश्वास रखते हैं। 2012 में महेश Bhupati पर जब 2 वर्षों का प्रतिबंध लगाया गया था, तब उन्होंने कहा था कि AITA में इस समय सिर्फ फूट डालो और राजनीति करो का काम चल रहा है। उन्होंने उस वक्त के अध्यक्ष अनिल खन्ना पर भी यह आरोप लगाया था। उन्होंने यहाँ तक कह दिया था कि खन्ना की तरफ से उन्हें किसी प्रकार का समर्थन नहीं मिला। रोहन बोपन्ना भी AITA पर यह आरोप लगा चुके हैं कि यह एक अक्षमताओं वाली संस्थान है और झूठ बोलना उसकी आदत हो चुकी है। टोक्यो ओलंपिक से पहले रोहन बोपन्ना ने ट्वीट कर कहा था, सुप्रभात, AITA महासचिव यह कहते हुए झूठ बोल रहे हैं कि ITF ने प्रवेश स्वीकार कर लिया है। सभी से झूठ बोलना बंद करें, बदलाव का समय आ गया है। 50 से अधिक साल हो गए, सभी खिलाड़ियों की ओर आए महासंघ की अक्षमता के लिए धन्यवाद दिया जा रहा है। यह आरोप तब लगाया गया था जब रोहन बोपन्ना को महासचिव की ओर से फोन आया और बताया गया कि उनका चयन टोक्यो ओलंपिक के लिए कर लिया गया है। AITA के सचिव हिरण्मय चैटर्जी तो एक बार यह भी कह चुके हैं कि रोहन बोपन्ना आखिर है कौन।
AITA के किसी अधिकारी को कभी यह नहीं पूछना चाहिए, कम से कम सार्वजनिक रूप से तो नहीं, कि वह कौन है, वह भी एक खिलाड़ी के बारे में। मूल निकाय के रूप में यह अपेक्षा की जाती है कि वह परिस्थितियों से गरिमा के साथ निपटेगा और गंभीर रूप से उकसाए जाने पर भी ऐसे स्तर तक नहीं गिरेगा। परंतु AITA को इससे कोई फर्क नहीं पड़ा और वह अपनी ही धुन में रहा। यूकी भांबरी जैसा विश्व स्तरीय खिलाड़ी भी AITA के कारण बर्बाद हो गया। जूनियर विश्व रैंकिंग में नंबर एक होने और ऑस्ट्रेलियन ओपन जीतने के बाद यह उम्मीद की जा रही थी कि भारत में अब टेनिस ने रफ्तार पकड़ ली है और नए खिलाड़ी उभर कर सामने आ रहे हैं, परंतु AITA की लाल फीताशाही ने प्रतिभाओं का ऐसा नाश किया जिसे शायद ही देश कभी उभर पाएगा। यूकी भांबरी ने एशियन गेम्स में भाग लेने के बजाय जब यूएस ओपन में भाग लेने का फैसला किया था, तब उन्हें टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम यानी टॉप से बाहर कर दिया गया था। इस पर यूकी भांबरी ने नाराजगी भी जताई थी और हर बार की तरह AITA सामने से आकर खंडन करके चला गया। किसी अन्य देश में यूकी जैसे खिलाड़ी को उनके मनपसंद कोच से ट्रेनिंग के लिए प्रबंध कर दिया जाता। आज भारत के खिलाड़ियों की रैंकिंग देखा जाए तो स्पष्ट हो जाएगा कि कैसे टेनिस अब गर्त में जा रहा है। सर्वोच्च रैंक वाले भारतीय खिलाड़ी प्रजनेश गुणेश्वरन हैं, जो वर्तमान में 148वें स्थान पर हैं। भारत में महिला टेनिस की कहानी तो और भी खराब है। भारत की शीर्ष रैंकिंग वाली महिला टेनिस खिलाड़ी विश्व के शीर्ष 150 से बाहर है। वहीं दूसरी सबसे अच्छी रैंकिंग शीर्ष 200 से भी बाहर है। टूर स्तर का एकल खिताब जीतने वाले अंतिम भारतीय पुरुष लिएंडर पेस थे, जिन्होंने उन्नीस में न्यूपोर्ट में ट्रॉफी जीती थी। एकल खिताब जीतने वाली अंतिम भारतीय महिला Sania मिर्जा थी, जिन्होंने 2005 में हैदराबाद ओपन जीता था। तब से Sania मिर्जा एकल सर्किट से दूर हो गई और उन्होंने अपना ध्यान युगल वर्ग पर केंद्रित कर दिया। जब से वह सिंगल सर्किट से बाहर हुई हैं, भारतीय परिदृश्य भी सिंगल कैटेगरीज में ठहर गया है। ऐसा प्रतीत होता है कि AITA कुछ बड़ी उपलब्धि हासिल ही नहीं करना चाहता है। वह ना ही पैसा खर्च करना चाहता है और ना ही खिलाड़ियों को बड़े टूर्नामेंट में भाग लेने के लिए प्रेरित करता है। कई मामलों में तो उसकी सक्रियता ना के बराबर होती है। एक राष्ट्रीय स्तर के खेल बॉडी होने के तौर पर उसकी निष्क्रियता चिंताजनक है। सरकार को अब स्वयं हस्तक्षेप कर समाधान ढूंढना होगा, नहीं तो इस देश के इतिहास में टेनिस कहीं फुटनोट बनकर रह जाएगा।